नेपाल की कैबिनेट ने एक एह फैसले में नेपाल का नया राजनी तिक नक्षा जारी किया है इस नक्षे में लिम्पिया धूरा काला पानी और लिपुलेख को नेपाल की सीमा का हिस्सा दिखाया गया है नेपाल की कैबिनेट ने इसे अपना जायस दावा करार देते हुए कहा कि महाकाली यानि शारदा नदी का स्रोत दरसल लिम्पिया धुरा ही है जो फिलहाल भारत के उत्तराखंड का हिस्सा है भारत इससे इनकार करता रहा है नेपाल की कैबिनेट का फैसला भारत की ओर से लिपुलेक इलाके में सीमा सड़क के उधगाटन के दस तिनों बाद आया है। लिपुलेक से होकर ही तिबबत चीन के मानसरोवर जाने का रास्ता है। इस सड़क के बनाई जाने के बाद नेपाल ने कड़े शब्दों में भार भारत के कदम का विरोध किया था। और सहकारिता मामनों के मंतरी घंश्याम भुसाल ने कांतेपुर टेलिविशन से कहा ये नई शुरुवात है लेकिन ये नई बात नहीं है। सचेवस्तर की बातचीत COVID-19 संकट के खत्म होने के बाद हो सकती है। के बाद नेपाल ने काला पानी और लिपुलेख शेत्रों पर अपने पुराने दावों को फिर दोहराया। और काठमान्डू में भारत के राज़तूत और भारती विदेशमंत्राले को नेपाल की चिंताओं से अवगत कराया था। इससे पहले नेपाल ने कहा था कि भारत ने जिस सड़क का निर्मान उसकी जमीन पर किया है। वो जमीन भारत को लीज पर तो दी जा सकती है लेकिन उस पर दावा नहीं छोड़ा जा सकता। बुद्वार को लिपुलेख विवाद पर नेपाल के प्रधानमंत्री के पिशरमाओली ने एक सर्वदली या बैठक बुलाई थी जिसमें पूर्व प्रधानमंत्रियों ने भी हिस्सा लिया था। लिपुलेख वो इलाका है जो चीन, नेपाल और भारत की सीमाओं से लगता है। लिपुलेख में कथित अतिक्रमन के मुद्दे को लेकर नेपाल में भारत विरोधी प्रधर्शनों का सिलसिला भी चारी है। नेपाल के प्रधानमंत्री के पिशर्माओली की सरकार ने इस सिलसिले में भारत के समक्ष लिपुलेख इलाके पर नेपाल के दावे को दोराते हुए कड़े शब्दों में कूटनितिक विरोध दर्ज कराया है। उत्तराखंड के धार्चुला के पूरब में महाकाली नदी के किनारे नेपाल का धार्चुला जिला पड़ता है। महाकाली नदी नेपाल भारत की सीमा के तौर पर भी काम करती है। नेपाल सरकार का कहना है कि भारत ने उसके लिपुलेक इलाके में 22 किलोमीटर लंबी सड़क का निर्मान किया है। नेपाल ने पहले भी साल 2019 के नवंबर में भारत के समक्ष अपना विरोध जताया था। साल 2015 में जब चीन और भारत के बीच व्यापार और वानिचे को बढ़ावा देने के लिए समझोता हुआ था तब भी नेपाल ने दोनों देशों के समक्ष अधिकारिक रूप से अपना विरोध दर्च कराया था। भारत चीन के बीच हुए समझोते को लेकर नेपाल ने पहले भी साल 2019 के नवंबर में भारत के समक्ष अपना विरोध जताया था। साल 2015 में जब चीन और भारत के बीच व्यापार और वानेची को बढ़ावा देने के लिए समझोता हुआ था तब भी नेपाल ने दोनों देशों के समक्ष अधिकारिक रूप से अपना विरोध दर्च कराया था। नेपाल का कहना है कि इस समझोते के लिए ना तो भारत ने और ना ही चीन ने उसे भरोसे में लिया जबकि प्रस्तावित सड़क उसके इलाके से होकर गुजरने वाली थी। इस सब्ताह जब काठमान्डू में भारत विरोधी प्रदर्शन अपने चरम पर थे तो नेपाल ने बुधवार को एक और बड़ा सा एसला किया। पर दस्तकत के 204 साल बाद नेपाल ने आखिरकार तीन देशों की सीमा से लगने वाले अपने इस इलाके की सुरक्षा के लिए कदम उठाया है। एक बार फिर दोनों देशों के संबंधों में खटास आ गई है। हालांकि विवाद के कुछ एक मुद्दों को छोड़ दें तो दोनों देशों के संबंध हाल के समय में तकरीबन मधूर ही रहे हैं। इसी मही ने प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी और केपी शर्माओली ने कोविड-19 की महमारी के खिलाफ एक चुट रहने की प्रतिबधता जताई थी। लेकिन लिपुलेख में भारत के सड़क बनाने की घटना ने कई नेपालियों को नारास कर दिया है। यहां तक की प्रधान मंत्री केपी शर्माओली को ये स्पष्ट करना पड़ा कि नेपाल अपनी जमीन का एक इंच भी नहीं छोड़ेगा। ऐसे में सवाल उठता है कि अचानक पैदा हुए लिपुलेख विवात के कारण क्या भारत नेपाल मैत्री खत्म हो जाएगी। महाकाली नदी के उद्गमवाला ये पहाड़ी इलाका नेपाल के लिए इतना महत्वपून क्यों है। और ये सवाल भी उतना ही मायने रखता है कि लिपुलेख भारत के लिए भी रणनीतिक द्रिश्टी से इतना एहम क्यों है। नेपाल-भारत संबंधों पर कई भारती अविशलेशकों का कहना है कि सभ्यता, संस्कृती इतिहास और भूगोल की द्रिश्टी से कोई भी दो देश इतनी नजदी की नहीं रखते हैं जितने की भारत और नेपाल हैं। लेकिन अठारा सो किलोमीटर लंबी सीमा पर दोनों देशों के दर्मियान कभी न खत्म होने वाले कई सीमा विवाद मी हैं। दोनों देशों की सरहत जादा तर खुली हुई और आड़ी तिर्ची भी है। हलांकि अब सीमा पर चौकिसी के लिए सुरक्षाबलों की तैनाती बढ़ी है। मुश्किल इस बात को लेकर जादा है कि दोनों देशों की सीमाओं का निर्धारन पूरी तरह से नहीं हो पाया है। महाकाली यानि शार्दा और गंडक यानि नारायनी जैसी नदियां दोनों इलाकों में सीमाओं कन तै करती हैं। वहां मौनसून के दिनों में आने वाली बाहर से तस्वीर बदल जाती है। नदियों का रुख भी साल दर साल बदलता रहता है। कई जगहों पर तो सीमा तै करने वाले पुराने खंबे अभी भी खड़े हैं लेकिन स्थानी ये लोग भी उनकी कदर नहीं करते। सामान्य परिस्थितियों में लोगों का एक देश से दूसरे देश आना जाना लगा रहता है। भारत और नेपाल के सर्वे अधिकारी और टेक्निशियन्स सालों की साजा कोशिश के बावजूत अभी तक कोई ऐसा नक्षा नहीं बना पाए हैं जिस पर दोनों देश सहमत हों। नेपाल के सर्वे विभाग के पूर्व महानी देशक बुद्धि नारायन श्रेष्ट की रिपोर्ट के मुताबिक साल 1850 और 1856 में भारत और नेपाली अधिकारियों ने मिलकर एक नक्षा तयार किया था। बुद्धि नारायन श्रेष्ट के मुताबिक महाकाली नदी लिम्पियादुरा काला पानी से उत्तर पश्चिम में 16 किलोमीटर दूर से निकलती है। और सुगौली की संधी में इस नदी को दोनों देशों की सरहद करार दिया गया था। इसलिए इस से साबित होता है कि का बुद्ध के तौर पर सुईकार करने से इनकार करता है। भारती अपक्ष का कहना है कि इसके जगे 1875 के नक्षे पर विचार किया जाना चाहिए जिसमें महाकाली नदी का उद्गम काला पानी के पूर्व में दिखलाया गया था। गौरतलब है कि 1875 के नक्षे पर नेपाल के दस्तखत नहीं है। काठमांडू में इस मामले पर जानकारी रखने वाले अधिकारियों का कहना है कि नेपाल और भारत की सीमा के निर्धारण का काम ज्यादातर पूरा कर लिया गया है। पर सीमांकन के बिंदों के निर्धारण पर सहमत नहीं हो पा रही है क्योंकि नदियों के बहाव की दिशा बदलती रहती है इन नदियों का रुक बीते दश्गों में लगातार बदलता रहा है लिपुलेक का विवाद ऐसे ही इलाके से चुड़ा हुआ है नेपाल का कहना रहा है कि लिपुलेक परवत महाकाली नदी के पूर्व में स्थित है जिसकी वजह से कुद्रती तोर पर ये इलाका नेपाल का हिस्सा बन जाता है और ये बात सुगॉली की संधी में भी साफ तोर पर कही गई है एंसाइकलोपीडिया ब्रिटानिका के अनुसार सुगॉली की संधी से ब्रिटेन नेपाल युद्ध की आपचारिक तौर पर समापती हुई थी संधी की शर्टों के तहट नेपाल ने तराई के विवादास्पद इलाके और महाकाली नदी के पश्चिम में सतलुच नदी के किनारे तक जीती हुई जमीन पर अपना दावा छोड़ दिया था अगर सुगौली की संधी ये सपश्च रूप से कहती है कि महाकाली नदी का पूर्व का इलाका नेपाल का है तो फिर समस्या कहा है नेपाली इतिहासकारों और सर्वे अधिकारियों का कहना है कि दोनों देशों के बीच गलत फेहमी इस बात को लेकर है कि महाकाली नदी का उद्गम स्थल कहां है और विवाद की जड़ यही है इसलिए सवाल उठता है कि महाकाली नदी कहां से निकलती है लिम्पिया धुरा की पहाडियों से या फिर लिपुलेक से गुंजी गाओं के पास जहां लिपुलेक चाने वाली सीमा सडक बीते शुकरवार खुली गई थी वहाँ दो छोटी नदियां आकर मिलती है एक धारा द प्रक्षिण में लिपुलेक से आती है नेपाल के विशशग्य और अधिकारियों का कहना है कि महाकाली नदी लिम्पिया धुरा से निकल कर उत्तरपश्चिम में भारत के उत्तराखंड की ओर बढ़ती है लेकिन इसके ठीक उलट भारतिय पक्षिण का कहना है कि महाकाली न को लिपुलेक के लिए सडक मार्ग खोले जाने के बाद आई नेपाल की कड़ी प्रतिक्रिया पर भारत ने इस फैसले का बचाफ करते हुए कहा कि कि किसी भी नेपाली इक शेत्र का अतिक्रमन नहीं किया गया है और ये सीमा सडक कैलाश मानसरोवर की पारम पर एक धार्मी कियात्रा के रूट पर ही बनाई गई है लेकिन नेपाली इतिहासकारों अधिकारियों और जहां से भारत ने आठ मई को लिपुलेक जाने वाली सडक का रास्ता खोला है यानि गुंजी गाओं के लोगों का ये कहना है कि नेपाली पक्ष के पास इस बात को लेकर पर्याप इसी गाओं के अलावा भारत ने महाकाली नदी के उत्तर में उस से लगे कई इलाकों पर भी अपना कब्सा कर रखा है जिसमें काला पानी भी शामिल है काला पानी में भारत चीन युद्ध के दौरान 1950 में ITBP ने अपनी चौकी स्थापित की थी इसके अलावा सुदूर प काला पानी का मुद्धा उठता रहा है नेपाल के सर्वे विभाग के अधिकारियों का कहना है कि लिपुलेक और काला पानी हिमालेक शेत्र के सुदूर इलाके हैं जहां पहुँचना बहुत मुश्किल है और वहां कोई इनसानी आबादी नहीं रहती यही वज़े है कि ने स्थानी अधिकारियों को लिखी चित्थी और उस दौर के दस्तावेज शाविल हैं नेपाल, काला पानी और गुंजी के स्थानीय लोगों की माल गुजारी रसीद और नेपाली मद्दाता होने का पहचान पत्र भी सुबूत के तौर पर दिखा रहा है इसके अलावा साल 19 1908 में मानसरोवर की यात्रा करने वाले भारतिय संथ योगी भगवान श्रीहंस और 30 और 40 के दशक में वहां जाने वाले स्वामी प्रणवानंद ने भी अपने यात्रा संस्मरणों में लिपुलेक के दक्षिर में चांगरू गाओं में नेपाली सुरक्षा कर्मियों की मौ बावजूद उनके नेपाली दस्तावेज इकठा किये हैं इनमें लिपुलेक से लगे गुंजी गाओं और काला पानी के आसपास की गाओं भी शामिल हैं भारत नेपाल के दावे को खारिच करता रहा है काठमांडू में भारतिय दूतावास और उसके विदेश मंत्राले ने अपनी तरफ से माहौल शांत करने की कोशिश करते हुए कहा है कि दोनों देशों के विदेश सचेफस्तर की वारता में इन मुद्दों पर बात की जाएगी नेपाल में संसत से सडक तक भारत विरोधी नारे गूंज रहे हैं और इसके बावजूद काला पानी और लिपुलेख को लेकर दोनों देशों के बीच छड़ा विवाद सुलचता हुआ नहीं दिख रहा